नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कल सुषमा जी का निधन हो गया है और online preparation ने अपनी श्रद्धांजलि उनको रात में ही दे दी थी। बहुत अच्छी वो वक्ता थी, प्रवक्ता थी, साथ ही साथ में बहुत ही अच्छी वो एक इंसान थी। तो online preparation की तरफ से उनको फिर से श्रद्धांजलि। और इतना ही कहेंगे कि कितना कठिन है विदा लेना, कितना कठिन है विदा लेना, एक क्षण में शरीर का एक हिस्सा कट कर गिर पड़ता है ज़मीन पर। एक क्षण में शरीर का एक हिस्सा कट कर गिर पड़ता है ज़मीन पर और हम उठा भी नहीं पाते। सुषमा जी को श्रद्धांजलि। चलिए आइए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज देख लेते हैं जॉब अपडेट में भारतीय डाक में बहुत सारे जो पद हैं, वैकेंसी आई हुई हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे कि दस हज़ार के समथिंग जो पद हैं भारतीय डाक सेवा में निकाले गए हैं जीडीएस में। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं यहाँ पे तो टेंथ मांगी गई है, दसवीं पास है उसके समकक्ष मांगी गई है। और यदि हम अंतिम तिथि की बात करते हैं फॉर्म भरने की तो वो चार अग, सॉरी चार सितंबर, फोर सितंबर है, ठीक है ना। किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से दसवीं या समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। चलिए आइए पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। इसकी साइट भी हम आपको बताते हैं कि कहाँ पे जाके आप जो है फॉर्म किस तरह से क्या भरेंगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको देंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ये साइट है और अगर मैं एड्रेस दूं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं लिंक वैसे भी दे दूंगी, app post dot in slash G D S online slash, okay, Indian post आप यहाँ पे देख रहे हैं। एक चीज़ कहना चाहूँगी कि जो वैकेंसीज है स्टेट वाइज है, स्टेट बार पे है, यानी कि यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइव नोटिफिकेशन। असम में जो है नौ सौ उन्नीस पोस्ट है, बिहार में दस सौ तिरसठ पोस्ट हैं। तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं असम में जो यहाँ पे है नौ सौ उन्नीस पोस्ट हैं और इसी तरह से एक हज़ार तिरसठ पोस्ट जो है वो बिहार में है, गुजरात में पच्चीस सौ पोस्ट हैं और कर्नाटका में जो है यहाँ पे भी छब्बीस सौ पोस्ट हैं और केरला में दो हज़ार है, पंजाब में आठ सौ इक्यावन है। अगर हम टोटल पोस्ट की बात करते हैं तो ये हो जाती हैं आपकी दस हज़ार। ओके, तो कैसे इसको अप्लाई करना है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले जो है मैं इसका नोटिफिकेशन जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक तो दे ही दूंगी, तो आप एक बार इसको रीड कर लीजिएगा केयरफुली, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको स्टेज वन में जो है रजिस्ट्रेशन कराना है, जिसमें आपको इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, इसको क्लिक करिए, इसे आप पढ़ लीजिए। इसके बाद रजिस्टर्ड आपको करना है, ओके।
तो स्टेज जो वन आपका है ये फिनिश हो जाएगा रजिस्ट्रेशन करने के बाद, ठीक है ना। अब रजिस्ट्रेशन करने के बाद इसका जो सेकंड स्टेज है, स्टेप है, वो होगा ऑनलाइन फीस पेमेंट। आपको ऑनलाइन जो फीस है वो पेमेंट करनी होगी, ओके। तो जब आप ऑनलाइन फीस पेमेंट कर देंगे, इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिए और पे ऑनलाइन पे क्लिक करिए। तो पहले इंस्ट्रक्शन पढ़िए किसके लिए क्या है, देन इसके बाद पे ऑनलाइन पे क्लिक करिए और फीस जो जितनी मांगी गई है वो आप यहाँ पे पे कर दीजिए। और फिर तीसरा स्टेज जो होगा अप्लाई ऑनलाइन, यानी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आपको पहले पढ़ने होंगे, देन इसके बाद अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन स्टेटस भी आप देख सकते हैं क्या है आपका, जो आपने अप्लाई किया सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ है। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको जाना होगा, लेकिन उसके पहले हर एक में इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़िएगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं स्पष्ट दिया हुआ स्टेप टू अप्लाई, यानी कि आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा, फिर सेकंड स्टेज में आपको फीस पेमेंट करनी होगी और थर्ड जो होगा वो लिस्ट ऑफ पोस्ट ऑफिस भी यहाँ पे दी हुई है और अप्लाई ऑनलाइन। यदि हम लिस्ट ऑफ ऑफिस में चलते हैं और देखते हैं कि क्या लिस्ट ऑफ ऑफिस में कौन-कौन से पोस्ट ऑफिस हैं जहाँ की लिस्ट दी हुई है, जहाँ ये जगहें खाली हैं। हम एक चीज़ उठाते हैं, हमने बिहार का देखा है, तो देखिए यदि हम इसमें पोस्ट की बात करते हैं, क्योंकि आपका तो पोस्ट ऑफ ग्रामीण dak sevak के लिए है, इसमें सबसे पहला जो पोस्ट है वो ब्रांच पोस्ट मास्टर, आप देख सकते हैं, देख रहे हैं, मैं इसे थोड़ा जूम कर देती हूँ। आप यहाँ पे देखिए ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएम जिसे हम बोलते हैं, ठीक है ना, उसके लिए यहाँ पे जगह है, यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है। और इसी तरह से सेकंड जो है वो है assistant branch post master ABPM जिसे हम बोलते हैं, उसके लिए भी यहाँ पे जो वैकेंसी है आई हुई है। फिर तीसरा है dak sevak के लिए, ठीक है। और पूरा यहाँ पे दिया हुआ है, सब कुछ है यहाँ पे दिया है। अब मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी। सैलरी की बात करते हैं तो बीपीएम की देखिए चौदह हज़ार जा रही है, टी आर टी आर सी सबको मिला के, के और वैसे सैलरी बारह हज़ार है। और ए बी पी एम की dak sevak की बात करें तो दस हज़ार है। तो आपके पास मौका अच्छा है यदि आप टेंथ जो है वो क्रॉस कर लिए हैं, ठीक है ना, यदि आप पास हैं तो। और फॉर्म भरने के लिए हम डेट कहते हैं तो देखिए यहाँ पे फॉर्म अब एज की बात करें तो चालीस, अठारह से चालीस साल देखिए यहाँ पे मांगा हुआ है। अब बेसिक बेसिक चीज़ें मैं मेन जो है मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है ना। और यहाँ पे यदि हम फॉर्म भरने की बात करते हैं, एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अगर हम फॉर्म भरने की बात करते हैं तो पाँच आठ से जो है फॉर्म स्टार्ट है, यानी पाँच अगस्त से स्टार्ट है और सितंबर तक यानी चार सितंबर तक वन मंथ का टाइम आपको दिया गया है। यहाँ पे name of the circle and official language of the state, ठीक है ना, यूटी अंडर ईच सर्कल पे दिया हुआ है, तो आप ये देख लीजिएगा। अच्छा मौका आपके पास है, यदि आप dak sevak बनना चाहते हैं, पोस्टमैन बनना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा ये मौका है, ज़रूर आप इसे भरिएगा। और साथ में वीडियो को जो है लाइक करिए और साथ ही साथ में शेयर करिएगा। फीस भी देखिए यहाँ पे दिया हुआ, फीस पेमेंट कैसे क्या करना है तो ये साइट यहाँ पे दिया हुआ है। फीस जो है वो हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे आपसे लिया जा रहा है ईच सेट ऑफ फाइव ऑप्शन में फॉर, ठीक है ना, रुपीज़ वन हंड्रेड जो है यहाँ पे आपसे लिया जा रहा है।
और इसके लिए आपको जो है पोस्ट ऑफिस ऑफ अदर जो ऑप्टेन पोस्ट ऑफिस होते हैं वहाँ पे आपको जो WEBSITE है यहाँ पे ये दिया हुआ है, तो WEBSITE यहाँ से भी आप जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया। देखिए यहाँ पे और भी चीज़ें थोड़ा देख लेते हैं। ग्रामीण डाक सेवक जो वैकेंसी है वो पोजीशन फॉर बिहार सर्कल में, जैसे बिहार में कहाँ कहाँ क्या है, तो देखिए registration and fees submission start date पाँच आठ से स्टार्ट हो चुकी है। Registration and fees submission end date जो है वो आपकी फोर सितंबर यानी चार सितंबर है। Application online submission start date जो है वही है पाँच से जो है आप फॉर्म भर सकते हैं। पाँच अगस्त से फॉर्म भरना शुरू हो गए हैं। लास्ट डेट जो है वो चार सितंबर है। यहाँ पे देखिए बेगूसराय दिया हुआ है, डिवीज़न का नाम दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे कितनी क्या जगहें खाली हैं, ठीक है। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं लिंक दे दूंगी साइट का। साइट में जब आप उस लिंक से जाएंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। और यहाँ पे आप स्पष्ट देख रहे हैं, स्टार्टिंग में ही देख रहे हैं, लाइव नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया है, यहाँ से भी आप जा सकते हैं, नहीं तो आप सीधे जो है यहाँ से चले जाइए नोटिफिकेशन से। जैसे आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना, ये आपने यहाँ पे क्लिक किया तो ये चीज़ें मिल जाएंगी और यहाँ से भी जाके आप देख सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, लाइक करिए, शेयर करिए और नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।